हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको चार्ट बनाना सिखाऊंगा excel में कि चार्ट कैसे बनाए जाते हैं। तो चार्ट बनाने के लिए हमें सबसे पहले एक टेबल बनानी होती है। क्या कि सपोज सीरियल नंबर मेरा एक कॉलम मैं ले लेता हूँ। तो चार्ट बनाने के लिए सबसे पहले सीरियल नंबर एक कॉलम, नेम, ओके। सो हम धीरे धीरे ये वैल्यू बनाएंगे। सपोज मेरी वैल्यू है 1 2 और मैं 10 रिकॉर्ड्स INSERT कर लेता हूँ यहाँ पे, जिससे आपको पता लग जाएगा कि मुझे चार्ट बनाना है। और नाम मैं रख लेता हूँ SACHIN Sachin, Sachin, Virat, Rohit, Hardik, MS Dhoni, Chahal. Chahal के बाद हम लिख लेते हैं राहुल, केदार, या फिर sorry Umesh and so on. Suppose मैं एक 8 खिलाड़ियों का यहाँ पर मैच एंड स्कोर, सेंचुरी और टोटल, अगर मैं यहाँ पर इनका कुछ स्कोर बनाता हूँ, ठीक है, मैं एक टेबल्स क्रिएट कर रहा हूँ जिसको आप समझना अच्छे से। मैच सचिन ने खेले 300, सपोज सचिन ने खेले 500 मैच, ओके। विराट कोहली ने खेले साहब 350 मैच, रोहित शर्मा ने 300 मैच, हार्दिक ने 150 मैच, MS Dhoni ने 400 मैच, चहल ने 50 मैच, राहुल ने 120 मैच और उमेश ने 200 मैच। तो सबका जो है स्कोर की बात करता हूँ, हम बॉलर्स को यहाँ से हटा देते हैं, हम प्लेयर्स की बात कर रहे हैं, तो हम एक्चुअल में प्लेयर्स को ले लेंगे। तो प्लेयर्स को जब हम लेंगे, BY Iyer, S S Y A Y A R A Y A R, Shreyas Iyer को हम ले लेंगे और उमेश यादव की जगह हम ले लेंगे कोई हमारा शिखर, शिखर। सो इन सबका एक गेम प्लान हम कर देते हैं। तो सचिन तेंदुलकर का जो स्कोर है, हाईएस्ट स्कोर सचिन का है 201 सपोज करो, विराट कोहली का 183 है, रोहित शर्मा का 264 है, हार्दिक का सपोज मान लो 97 है, MS Dhoni का 183 है और अय्यर का है 134 सपोज, राहुल का 154 एंड शिखर का 190 सपोज करो। These are the score for highest. अब सेंचुरी की बात करें तो सचिन के नाम 50 सेंचुरी है सपोज करो वनडे में, विराट कोहली के नाम 39 होगी, रोहित शर्मा की 28 है, हार्दिक की 2 समझ लो, MS Dhoni की 12 समझ लो, अय्यर की 4 समझ लो, राहुल की 6 और शिखर धवन की 6 17 समझ लो। तो ये सेंचुरी है। अब सेंचुरी के अकॉर्डिंग आप सपोज जो है सचिन तेंदुलकर के टोटल रन मान लेते हैं हम कितने, 20,000 है, कितने 20,000 वनडे में। विराट कोहली के है 15,000 और 9,000 रोहित शर्मा, 10,000 रन रोहित शर्मा के हैं, हार्दिक पांड्या के 1,800 रन हो गए, MS Dhoni के 13,000 रन हो गए सपोज करो, श्रेयस अय्यर के 3,000 रन हो गए, राहुल के 5,000 रन हो गए, शिखर के 9,000 रन हो गए सपोज करो, शिखर के 7,000 रन हो गए। तो ये एक एवरेज आ गया। So this is the table we can match. तो this is the table. First we have to make a table. अब इस टेबल को मैं एक कैप्शन दे दूंगा अब सबसे ऊपर मर्ज कर कर कि PLAY player analysis report, so REPORT। एक चार्ट बनाना मैं आपको सिखा रहा हूँ। तो इस चार्ट को बनाए कैसे, तो सबसे पहले जो वैल्यू मैंने सिलेक्ट की है उसमें मैं INSERT पे जाऊंगा और मैं पाई चार्ट लूँगा एक इस तरह का। ओके, सो आप एनालिसिस आप देखिए, these are the analysis, this is the analysis. <clears throat> सबका अपना अपना एनालिसिस। अब हो सकता है कि <clears throat> मैं इस वैल्यू को, अगर मुझे मेरा जो चार्ट मैंने बनाया है इस चार्ट को अगर मुझे इस शीट पर बनाना हो तो मुझे क्या करना पड़ेगा, INSERT chart. ठीक है, अब INSERT chart तो कर लिया, लेकिन मुझे करना क्या पड़ेगा, वैल्यू वहां से रेफरेंस एज ए एड्रेस उठानी पड़ेगी। सिलेक्ट data, कौन सा data चाहिए साहब, चार्ट में गया, ओके, सो ये आप इस टेबल पर आपने देखा होगा सबका एक एनालिसिस रिकॉर्ड आ गया है। सो सेंचुरी वाला ग्रीन है, किसकी कितनी सेंचुरी है, स्कोर। अगर हम इसको थोड़ा सा बड़ा कर लें तो हमें समझ में आ जाएगा कि किस तरह से हम इसको बना रहे हैं। स्कोर और मैच जिसने खेले हैं उसके अकॉर्डिंग रेशियो है। मैच क्या का है, ब्लू है, तो सबसे कम मैच यहाँ पर श्रेयस अय्यर ने खेले हैं। स्कोर की बात करें तो सबसे ज़्यादा स्कोर रोहित हार्दिक पांड्या का आ रहा है इसमें according to score of range. तो जो टोटल स्कोर है वो सबका अपना अपना लेवल है, किसका कितना है वो एक बता देगा उसके अकॉर्डिंग। तो these are the, अब हम यहाँ पर इस चार्ट को चेंज कर सकते हैं, चाहे तो हम एक इस फॉर्म के चार्ट में ले लेंगे तो ये बता देगा कि किस तरह से किसका व्यू कितना चल रहा है। तो these are the chart we can shifted other sheet chart. हम दूसरी शीट पर भी ये चार्ट बना सकते हैं the help of reference के। अगर मुझे यहीं पर एक चार्ट बनाना है तो मैं सिंपल यहाँ पर भी चार्ट क्रिएट कर सकता हूँ कि मुझे इस तरह का चार्ट चाहिए, लेकिन इस तरह का चार्ट मैं कैसे लूँगा जब तक मैं इस रिकॉर्ड को सिलेक्ट नहीं करूँगा। यानी कि अगर मैं इस रिकॉर्ड को सिलेक्ट नहीं करता हूँ और data एनालिसिस पे नहीं जाता हूँ तो मुझे सबसे पहले data पेज लेआउट INSERT में चार्ट पे जाना पड़ेगा और इसका जो data है वो पिकअप करना पड़ेगा। अब data लेने के लिए पहले मुझे इसको यहाँ से हटाना पड़ेगा, क्योंकि मुझे पहले इसको सिलेक्ट करना पड़ेगा और सिलेक्शन के बाद चार्ट डिज़ाइन करना पड़ेगा। तो you can see that are different type of charts available in a different type of manner. Okay, so everyone can see the according to view, you can see that view easily, you can see that a view कि किसका रेशियो कितना है और किसका कितना है। सो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि किस तरह से मैं बात कर रहा हूँ और कैसी किस तरह से मुझे करना चाहिए। हाईएस्ट स्कोर की अगर हम बात करें तो जो स्कोर एरिया है वो रोहित शर्मा का ग्रीन है जो ट्रमेंडस है, तो इसने सबको अलग अलग वे में दे रखा है। अब अगर मैं कंडीशनल एक फॉर्मेटिंग इसमें लगाऊं, टेबल फॉर्मेटिंग, कंडीशनल फॉर्मेटिंग मैं इसमें लगा दूंगा, लेकिन पहले पेज सेटअप आप देख लीजिए। चलो कंडीशनल फॉर्मेटिंग ही लगाते थे क्योंकि सीखनी है तो कुछ अच्छी चीज़ें ही चाहिए। होम पर गए, कंडीशनल फॉर्मेटिंग। अब कंडीशनल में क्या है कि टॉप टू बॉटम, अगर मैं कलर स्कोर्स की बात करूं तो हाईएस्ट स्कोर इसने बता दिया ओनली 1 है, ग्रीन में है जो, ठीक है। अब मैं दूसरी कंडीशनल फॉर्मेटिंग की बात करूं कि लेस देन 264, यानी कि मैं बोल रहा हूं कि जितने भी हैं क्या करें, लेस देन कितने हो, 200 से कम हो, उसका क्या आ जाए, ग्रीन ये लाइट रेड फील हो जाए। क्यों नहीं हुआ साहब? क्योंकि मैंने सिलेक्ट नहीं किया हुआ था। First selection the data, then choose the icon for less than. Less than में मैंने लिखा लेस देन 200, वो क्या हो जाए, हो जाए, ठीक है, हो गया साहब। ये सभी में इसलिए हो गया क्योंकि मैंने सारा, अगर मुझे क्या करना है, अगर मुझे स्कोर वाली बॉटल खरीदनी है, स्कोर में चेक करना है, तब मैं स्कोर बार पे जाऊंगा और लेस देन वाले पे जाऊंगा कि 200 से जिसका भी कम हो उसका रेड बॉर्डर हो जाए। तो वहाँ पे आप देखिए रेड बॉर्डर हो गई, लेकिन इसमें नज़र नहीं आ रही आपको। तो let me start once again. Okay, less than red light light red fill आपको नज़र आ गया होगा। तो जो 200 से कम है, लेस देन 200 से जो कम है वो आ गया यहाँ पे, ठीक है। तो एक कंडीशन डिनोमिनेट हो जाती है, उसके अकॉर्डिंग हम बात करेंगे। अब अगर मुझे ये सारा एनालिसिस, तो आपको चार्ट बनाना समझ में आ गया होगा कि किस तरह से हमने चार्ट बनाया है, कैसे बनाया है। इसको कंट्रोल बी करने से बोल्ड होता है। तो एक way of chart we can present through in Excel. This is the interactive way. We can create different types of charts. I'll show you multiple charts. We can see that another chart type. This is the other chart types में हम बात करेंगे. This is the radar chart. So radar chart is a different chart. So first I'll just select the table. I just copy the table in another sheet so we can see the clear value. Okay, so I just click the insert tab and see the radar chart. So you can see that radar chart. This is the radar chart and everyone is here to radar कि किसका कितना रेशियो है। अगर आपको इसका दूसरा वे चाहिए है, सपोज INSERT में जाके और हम लोग इसका design format change chart type भी कर सकते हैं। इस तरह का चार्ट भी हम ले सकते हैं कि इसका चार्ट चेंज हो गया, सबका अलग अलग वे। सो इजीली हम लोग ये बना सकते हैं किस तरह का चार्ट हमें चाहिए। फॉर्मेट की बात करें तो फॉर्मेट में हम शेप्स को इफेक्ट भी दे सकते हैं, ग्लो भी करा सकते हैं इस तरह से अपने हिसाब से, और शेप को फिल भी कर सकते हैं अलग अलग वे में।
तो जो भी कलर आप चाहो वो शेप से फिल हो सकता है। तो this is the thought whatever we can use. And layout में जाके इसका पिक्चर का शेप्स वगैरह जो भी आपको चेंज करना हो, format selection, chart title change कर सकते हो, नहीं ले रखा हमने, एक्सिस चेंज कर सकते हो, वर्टिकल या टाइटल बिलो एक्सिस, तो वो बिलो आ जाएगा एक्सिस। लीजेंड्स करना क्या है, show legend at the top, तो वो टॉप पर हो जाएगा। तो legends always show the right, तो that is the way. Data labels shift the right, तो ये राइट साइड में, तो everything should be change through the data labels and grid axis and grid lines. This is a minor grid lines या major and minor grid lines, तो वो उस तरह से सारी चीज़ें उसमें शो करेगा। 3D rotation भी आ जाएगा चार्ट में, लेकिन कब आएगा, जब हम चार्ट उसकी तरह का। अब हम एक और चार्ट क्लियर कर लेते हैं यहाँ पे। सपोज मैं एरिया चार्ट बना रहा हूँ, इस तरह का एरिया चार्ट मैंने बना दिया था, ठीक है, ये मेरा एरिया चार्ट है। अब इस एरिया चार्ट में मुझे क्या करना है, मुझे 3D rotation चाहिए, 3D format में होगा, तो जाहिर सी बात है यह 3D format, और तो आप देखिएगा चार्ट 3D format की शेप में आ जाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम चार्ट बना सकते हैं, बहुत ही ईजी, चार्ट को नाम दे सकते हैं। So please guys, like, share and subscribe and watch my channel. I'll show you a different different type of styles, charts and MS Office package के बहुत अच्छे अच्छे। इसके बाद मैं आपको मैक्रो पढ़ाऊंगा, जो कि चुटकियों का काम, मिनटों का काम चुटकियों में करता है। Within a second you can see that amazing. So please have a good bye, have a nice day, like, subscribe, share my channel.